दोस्तों जैसे कुछ नहीं समझ आने पर लोग इंस्टाग्राम पर रील देखने लगते हैं, खाली टाइम होने पर औरतें बच्चों की जुए निकालने लगती हैं, बुजुर्ग ताउ बची हुई बीडी को फिर से सुलगा कर पीने लगता है, उसी तरह कुछ भारती टाइम पास करने के लिए सनातन धर्म को गाली देने लगते हैं, जब भी ये नेता जखक मार मार कर मार मार कर बोर हो जाते हैं और उन्हें समझ नहीं आता कि क्या किया जाए, तो सोचते हैं कि चलो हिंदू धर्म को गाली दे दी जाए, चलो राम चरित्मानस की बुराई कर ली जाए उसकी किसी चौपाई को कोट करके पूरे हिंदू समाज को नीचा दिखाया जाए फिर होता ये है कि जिस नेता को दोपहर तक उसके घर वाले भी नहीं पूछ रहे थे अचानक उसे पूरे देश में भर भर कर गालियां पढ़ने लगती है तीवी वाले उस पर भहस करने लगते हैं लोग उसके खून के प्यासे हो जाते हैं और ये सब देखकर हमारा खली हर नेता खुशी के मारे उचल पड़ता है उसका बड़िया टाइम पास हो जाता है इतने लोगों को अपना नाम लेता देख उसका इगो सैटिसफाई होता है और वो ये सोच सोच कर खुश हो जाता है कि चलो आग ऐसी लगाई मजा आ गया और यही आज के हमारे इस पूरे प्रोग्राम का सवाल है कि क्या देश में कुछ सियासी पार्टियों ने सनातन और हिंदु धर्म को गाली देना अपना टाइम पास बना लिया है आखिर क्यूं ये लोग बार बार गणतंतर में बैठे ऐसे ही लोगों से कहेंगे कि नमस्कार दोस्तों मैं हूँ रॉनक और आप देखरें फंतंतर हाली में इंडी गठबंधन ने प्रेस रिलीज जारी करके देश के 14 न्यूज आंकर्स का बॉयकॉट कर दिया इन आंकर्स पर आरोप लगाया गया कि ये लो समेथ सीडियों से गिरता हुआ सडक पे आ गया जैसे तैसे मैंने खुद को समाला और सोचने लगा कि कोई पार्टी या गठबंधन दिन दहाडे इतना बड़ा जूट कैसे बोल सकता है क्या सच में इंडी गठबंधन ने हिंदु मुसल्मान के मुद्दों से तंग आकर इ लेकिन इससे पहले कि इस पूरे मामले पर मैं अपनी कोई उपीनिन दू मैं आप से चाहता हूँ कि आप अपनी उपीनिन यहां महां वेस्ट मत करो उसका सही इस्तिमाल करो और प्रोफिट कमाओ प्रोबो एप पर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है जल्दी से प्रोबो आप डाउनलोड करना होगा डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हूए ठीक है वीडियो पर वापस आते हैं दोस्तों इंडी गडबंदन ने ये कहते हुए 14 एंकर्स का बहिशकार कर दिया कि ये लोग अपने चैनलों पर हिंदू मुसल्मान की पत्रकारिता करके देश म में नफरत फैला रहे हैं मगर मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा बोलकर इंडी गडबंदन वाले खुद जूट बोल रहे हैं क्यों बोल रहे हैं इसके कुछ एक्जामपल देखे बिहार की नितीश सरकार में आरजेडी के कोटे से मंत्री हैं चंदरशेखर लगातार रामचरीत चंदरशेखर ने 8 महीने पहले मनुस्मृती और रामचरीत मानस को समाज में नफरत फैलाने वाला ग्रंथ बताया था तब उन्होंने कहा था कि रामचरीत मानस समाज में दलितों और पिछडों और महिलाओं को पढ़ने से रोकता है उन्हें उनका हक दिलाने से रोकता है इतना ही नहीं आरजेडी के शिवान अंतिवारी ने प्रोफेसर चंदरशेखर की बात का समर्तन करते हुए कहा कि वो ब अइसास दिलाना चाहते हैं कि कैसे इन लोगों ने तुम्हारे साथ ज्यात्ती की सिक्षा मंती चंदरशेखर ने जाती विवस्था पर हमला करते वे रामचरित मानस और मनुस मिती को अभिशाप बता दिया मेरा सवाल यह है कि अगर इंडी गडबंधन को अगर कॉंग्रिस पार्टी को सच में हिंदू मुस्लिम की सियासत से इतनी नफरत है कि वो देश के 14 बड़े एंकरों का बहिशकार कर सकती है तो क्या वो अपने ही गडबंधन में शामिल पार्टीयों को ऐसा करने से नहीं रोख सकती है एक आध बार बयान दिया जाये तो समझ में आता है एक आधा नेता भी बयान दे तो भी समझ में आता है मगर इंडी गडबंधन के नेताओं की तरफ से बार-बार इस तरह के बयान आ रहे है सिर्फ रसम अदाईगी के तौर पर कुछ सीनियर नेता उनकी बुराई कर देते है और जिस नेता की बुराई की जाती है वो दो-चार दिन में फिर ऐसा बयान देने लगता है इसी तरह दक्षिन में इंडी गडबंधन के ही एक और नेता ने सनातन धर्म की तुलना डेंगू मलेरिया से की तो इसी गडबंधन के बाकी नेता भी वैसी बातें करने लग गए करनाटक जहां कॉंग्रिस की सरकार है वहाँ भी ऐसा बयान दिया गया कि हिंडू धर्म का जन्म कब हुआ किसी को नहीं पता इसी इंडी गडबंधन में शामिल समाजवादी पार्टी के नेता सौमी प्रसाद मौरे ने तो यहां तक कह दिया कि हिंडू नाम को कोई धर्म ही नहीं है यह सिर्फ धोका है अरे भाई देश का हिंडू दिन रात सुबह शाम बिना किसी वीकली आफ के तुम लोगों से गालियां खा रहा है और कोई शिकायत भी नहीं कर रहा है फिर भी तुम्हें लगता है कि देश में इंटॉलरेंस बहुत है अब हम और क्या करके दिखाएं जिससे तुम्हें लगे कि देश में टॉलरेंस आ गई है क्या तुम सुबह शाम इंदू के घर जाकर उनको चपल से पीटना चाहते हो तब तुम्हें लगेगा कि यह देश बहुत टॉलरेंस है इस अंस को सरकार को सम्यान लेते हुए जो आपत जनक अंस है उसे बाहर करना चाहिए या इस पूरी पुस्तक को बैंड कर देना चाहिए अब मेरा सवाल है कि एक तरफ राहूल गांधी कहते हैं कि मैं नफरत के बाजार में मुवबत की दुकान कोल कर बैटाओ इंडी गडबंदन सरकार पर धर्म की राजनीती करने का आरोप लगाता है यही इंडी गडबंदन सामप्रदाईक पत्रकारिता करने की बात बोल कर एक दरजन आंकर्स का बहिशकार कर देता है और असल में उसी गढ़बंदन के एक के बाद एक नेता लगातार सनातन और हिंदु धर्म का मखौल उड़ा रहे हैं इस धर्म से जुड़े लोगों के sentiments हर्ट कर रहे हैं सवाल यह है कि जिस गढ़बंदन को सामप्रदाईक राजनीती से इतनी चिड है उसे इंडी गढ़बंदन के लोग बार बार एक धर्म को टार्गेट क्यों कर रहे हैं अगर आंकर्स को लेकर इनका विरोध इतना ही सच्चा है तो यह लोग क्यों सबसे पहले ऐसी बयान बाजी करने वाले नेताओं को अपनी पार्टी से क्यों नहीं निकालते हैं क्यों इनके खिलाफ कोई आक्शन नहीं लेते हैं क्यों इन्हें कोई नोटिस तक नहीं दिया जाता वज़े बिल्कुल साफ है चाहे सौमी प्रसाद मौरे हो या चंदरशेकर उनकी पार्टी को भी अच्छे से पता है कि ये लोग जो भी बोल रहे हैं उससे एक खास जाती का वोटर खुश होगा यही वज़े हैं कि ये लोग उपरी तोर पर इस तरह के लोगों का विरोत करते हैं मगर परदे के पीछे ऐसे लोगों को इस तरह की बयान बाजी करने के लिए पार्टी की तरह से पूरा आश्यरवाद मिलता रहता है पर क्वेशन यह है कि चंदरशेखर जैसे नेता हों या स्वामी प्रसाद जैसे जब भी ये लोग राम चरित मानस या किसी और हिंदू धर्म गरंत में से कोई चौपाई या उसमें लिखी बात को सामने लाकर उसका विरोत करते हैं तो इनका मकसद क्या है क्या एसा कर कि ये लोग ये बताना चाहते है कि धर्मी गरंतों में सालों पहले अगर कुछ भी गलत लिखा गया तो उसे ठीक करना चाहिए उस पर चर्चा होनी चाहिए अब मेरा question यह है कि ऐसी चर्चा यह सिर्फ हिंदू धार्मी ग्रंथों को लेकर करना चाहते हैं या दूसरी धार्मी किताबों पर भी यह बात करेंगे मेरा मानना है नेता का तो कोई धर्म नहीं होता वो तो हर धर्म को मानने वाली जंता का लीडर होता है इस लिहास से तो उन्हें बाकी धर्मी किताबों में मौझूद विवादित बातों पर भी बोलना चाहिए मगर मैंने तो कभी नहीं सुना कि चंदरशेकर या सौमी प्रसाद मौरे ने बाकी धर्मों में लिखी बातों पर कोई लॉजिकल बात की हो या उसे दकी अनूसी बताया हो या किसी ने ये भी बोलने की हिम्मत दिखाई हो कि फलाने धर्म में लिखी ये बातें आज के टाइम में इर्रेलेवेंट है या उस धर्में बताई ये बातें आदमी और और औरत में फर्क करती है अगर इन नेताओं का सच में मकसद धार्मिक किताबों में सुधार लाकर समाज में सुधार लाना है तो फिर ये सुधार तो हर धार्मिक किताब में आना ची नहीं आना ची मगर नहीं पता नहीं क्यों इने लगता है कि इनको सारा समाथ सुधार सिर्फ एकी धर्म के खिलाब बोल कर लाना है अरे भाई एक बार बाकी धर्मों को भी अपना ग्यान बाट कर देखलो फिर देखो तुम्हें असली ग्यान मिलता है लेकिन मुझा पता है आप लोग बिल्कुल ऐसा नहीं करोगे, क्योंकि आपको अपनी राजनीती भी प्यारी है और अपनी जान भी, आपको न सनातन धर्म से मतलब है और न रामचरित मानस से, आपको तो बस उसे गाली देकर दूसरी जातियों और धर्मों को खुश करना है, क्योंकि इन नेताओं को लगता है कि ये जितना एंटी हिंदू दिखेंगे, जितने सनातन विरोधी लगेंगे, इनका वोट बैंक उतना ही खुश होगा। अगर चिंता की बात ये है कि इस तरह के धर्म विरोधी नेता अगर जीतकर सत्ता में आ गए, तो ये अपने वोट बैंक को खुश करने के लिए एक पूरी की पूरी की पूरी कम्यूनिटी को ही बरबात कर देगे। तो खुद इनके नेता ही कर रहे हैं। ऐसा कहकर हम बीजेपी या सरकार में बेठे लोगों को क्लीन चिट नहीं दे रहे हैं कि वो ऐसा नहीं करते। लेगिन जिस तरह कुछ पार्टीयां लगातार सनातन और हिंदु धर्म को गाली दे कर लगातार इस बात का भी रोना रो रहे हैं कि देश में तो सिर्फ हिंदु मुसल्मान हो रहा है तो भागी इस मामले में आप क्या सोचते हैं आपकी क्या रहा है कॉमेंट करके जरूर और हमें ये भी बताएं कि सनातन को बार बार गाली देने के पीछे इन नेताओं की क्या सोच लगती है अपना उपीनियन जरूर शेयर करेगा और हेलो अपने उपीनियन से अगर आप पैसा कमाना चाहते हैं प्रोबो आप डाउनलोड करेगा डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है उस पे क्लिक करके डाउनलोड करेंगे तो 25 रुपए का वेलकम बोनस भी मिलेगा कई सारे टॉपिक्स हैं येस या नो में जवाब दो खूब सारा प्रॉफिट पाओ और जाने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना ये वीडियो अगर आपको सही लगी हो तो इस अपने दोस्तों तक भी जरूर पहुँचाएगा शेयर करेगा फेस्बूक के देख रहे हैं तो पेज को लाइक करेगा थैंक्यू फॉर वाचिंग जय हिंद